अगस्त के महीने में कई खगोली घटनाय होने वाली हैं जिनने दुरलब माना जाता है इस महीने के दो सूपरमून दिखाई देंगे पहला सूपरमून एक अगस्त को दिखाई दिया और दूसरा तीस अगस्त की रात को दिखेगा तो चलिए जानते हैं क्या है इसकी खासियत इस महिने में दो सूपरमून दिखने वाले हैं पहला एक अगस्त को दिखाई दिया और दूसरा 30 अगस्त की रात को इस दिन दिखने में वाला सूपरमून अन्य सूपरमून की तुलना में काफ़ी बड़ा होगा क्योंकि यह धर्ती के बहत करीब होगा इसके आलामा आप इसके रंगों को भी आसानी से देख पाएंगे वैज्यानिकों का कहना है कि इस दिन पृत्वी के चारों और चंद्रमा की कच्छा लगबग पांच डिगरी के कोड़ पर जुकियू होती है वही 30 अगस्त को ब्लू मून दिखाई देगा ब्लू मून एक अत्यंत दुरलब घटना है इसका चंद्रमा के रंग से कोई लेना देना नहीं है यह अक्सर किसी महीने की दूसरी पूरिमा को दिखाई देता है इस बार अगस्त के महीने में भी दो पूरिमा पड़ रही है इसलिए दूसरी पूरिमा के दिन ब्लू सूपर मून नजर आएगा इससे पहले ब्लू मून 22 अगस्त 2021 में देखा गया था ब्रिटिस वेवसाइड दसन की रिपोर्ट के मुताबिक सूपर मून एक दुरलब और प्रभाव साली चंद्र घटना है जिसे आप साल में केवल कुछी बार देख सकते हैं जब भी ऐसा होता है तब आसमान में विशालकाय चंद्रमा के दर्सन होते हैं खगोलिक खगोली वीदो के अनुसार सूपर मून का बनना दो अलग-अलग खगोली प्रभाव का सयोजन है जब सूरे की पूरी रोशनी से नहाया हुआ पूरा चंद्रमा प्रित्वी के सबसे नजदी की बिंदू के पास से गुजरता है तो वा हमें विशाल और भव्य रूप में दिखाई देता है इसी घटना को हम महत पूर चंद्रमा यानी सूपर मून कहते हैं यह स्थिती तब आती है जब चादनी रोशनी से चमक रहा पूर चंद्रमा प्रित्वी के 2,24,865 मिल के दायरे में आ जाता है